एक दिन किशन अपनी भैंसों को चरा रहा था और उसका मित्र पालू वहाँ पर आता है। पालू अपने मित्र को कहता है, किशन मित्र, तुम इतने क्यों परेशान हो? किशन कहता है, मैं अपनी गरीबी से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। पालू कहता है, तुम परेशान मत हो, ज़रूर तुम्हारी एक दिन ये परेशानी दूर हो जाएगी। उसी जंगल में एक चुड़ैल गुफा में रहती थी और उस खजाने की रखवाली करती थी। सोचने लगती है, अब तो मैं भूखी हूँ, अब क्या करूँ, मुझे खाना खाने जाना चाहिए। एक दिन किशन अपनी गाय को चराने के लिए ले जाता है और वह नदी के किनारे अपनी गाय को चराने लगता है और सोचने लगता है, ए भगवान, मेरी गरीबी कब मिटेगी। और वह एक दिन जा रहा था तो अचानक वह देखता है कि ये गुफा पहले तो यहाँ पर नहीं थी, अचानक ये गुफा कहाँ से आई। अब वह घर पे जाता है और अपनी पत्नी को सारी बात बताता है। कहता है, मैंने एक गुफा देखी है। किशन कहता है, मैं उस गुफा में एक बार जाकर देखता हूँ, अगर उसके अंदर खजाना हुआ तो हमारे दुख दूर ख़त्म हो जाएंगे।
उसकी पत्नी बोलती है, हमें कभी लालच नहीं करना चाहिए, जितना है उतने ही में संतुष्ट रहना चाहिए।
मुझे एक बार उसमें जाकर देखना चाहिए।
उसकी पत्नी बोलती है कि अगर उसमें खतरा हुआ तो?
अगर खतरा हुआ तो मैं वापस आ जाऊंगा।
अच्छा ठीक है, अब मैं आपकी बात मानती हूँ, अब तुम जाओ।
और किशन वहाँ से चला जाता है। और किशन जैसे ही गुफा की तरफ बढ़ता हुआ जाता है और वह अंदर पहुंच जाता है। वह देखता है इतना सारा खजाना और वह एक पोटली ले लेता है और सोचने लगता है, अगर मैं ये सब खजाना अपने घर पर ले जाऊं तो हमारा जीवन ही सुख में कटेगा। और किशन को अपनी पत्नी की बात याद आ जाती है कि कभी भी लालच ज़्यादा नहीं करना चाहिए और वह एक पोटली उठाकर अपने घर की ओर चल देता है। किशन सोचने लगता है, अगर थोड़ा सा और खजाना ले लेता तो बहुत अच्छा लगता, परंतु उसकी पत्नी की बात याद आ जाती है उसको। जैसे ही किशन गुफा से निकलता है, अचानक वहाँ पर एक चुड़ैल आती है। उसको संदेह हो जाता है कि यहाँ से कोई खजाना ले गया है, पर वह क्या कर सकती थी, उसके सामने तो था नहीं। जैसे ही किशन अपने घर पर खजाने की पोटली लेकर पहुंचता है और वह उसकी पत्नी सामने देख रही थी और वह खजाना रख कर अपनी पत्नी के पास आता है। उसकी पत्नी समझाते हुए बोलती है, किशन की पत्नी बोलती है, जी इसमें क्या है? और किशन कहता है, इसमें खजाना है।
उसकी पत्नी ये बात सुनकर दंग रह जाती है और उसका पति कहता है, मैं उस गुफा में गया था, परंतु वह गुफा में, उस गुफा में इतना खजाना था कि हमारी चार पांच पीढ़ियाँ आराम से खाती। वह उसके बाद उसकी पत्नी बोलती है, उसकी पत्नी समझाते हुए बोलती है, हम अपना गुजारा कम में चला देंगे, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो हम किसके सहारे रहेंगे, इसीलिए आपको कहीं भी खजाना ले जाने की, लेके जाने की, लाने की ज़रूरत नहीं है। और वह उसकी बात मान लेता है और कहता है, मैं अब कभी किसी खजाने के चक्कर में नहीं पड़ूँगा, हम इतने में ही अपना गुजारा कर लेंगे, अपना जीवन यापन कर लेंगे, परंतु मैं कभी ऐसा काम नहीं करूँगा जिससे तुम्हें तकलीफ़ हो या मुझे तकलीफ़ हो। आगे से ध्यान रखेंगे, आगे से ध्यान रखूँगा, कभी भी मैं ऐसा कोई कार्य नहीं करूँगा जिससे हमारे घर में कोई परेशानी आए। और किसान का घर अच्छी तरीके से चलने लगा और उनकी गरीबी भी मिट गई और वह हंसी खुशी रहने लगे।